दोस्तों आस्मान खुबसूरत तो बहुत होता है मगर इसी आस्मान में कई ऐसे रास छुपे होते हैं जो इसे रहसिम ही बनाती है फ्रेंड्स यूँ तो हम सोचते हैं कि हमें आस्मान के बारे में सब कुछ पता है लेकिन कुछ ऐसी चीजे भी होती हैं जो कि साइंटिस्ट तक नहीं बता पाते हैं कि आखिर ये चीज़ें हैं क्या, ऐसा हुआ क्यों। फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आस्मान में घटी 10 सबसे अजीब और रहसमेई घटनाओं के बारे में जिनें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तो अंद में मैं आपको एक ऐसी घटना के बारे में भी बताऊंगा जब भगवान हनुमान को आस्मान में देखा गया था तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। लेकिन इससे पहले हमारे चैनल अन्नोन फैक्ट्स को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन भी दबा दीचिए ताकि हम ऐसी एरतंगे इस वीडियो आप तक पहुँचाते रहें। दोस्तो दिल्ली के जामा मस्जिद इलाकी के पास एक ब्लैक कलर की रिंग आस्मान में दिखाई थी। कि ये एक नैचरल चीज है और इस पर जादा ध्यान नहीं देना चाहिए। हाला कि यहाँ पर कुछ ऐसे भी लोग थे जिन्होंने इसे बहुत सीरियसली लिया और बोला कि ये बुरी शक्तियों का नतीजा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक बहुत ही काली और मोटी रिंग है। मगर साइंटिस्ट ने बोला कि ये एक बड़े बंप के फटने से बन सकती है और ये स्मोक जहरीली भी हो सकती है। मगर हैरानी की बात ये है कि इस रिंग के आसपास कोई भी बंप की आवास चुनाई नहीं दी थी। फ्रेंड्स वैसे तो लोगों को अजीब चीज़ें आसमान में दिखती रहती हैं लेकिन क्या आप मानेंगे 21 अप्रेल 2020 में चायना के बीजिंग में एक शहर की बिल्टिंग्स आसमान में दुदली-दुदली दिखाई दे रही थी। इंटरनेट पर डले हुए महस 10 मिनट में इसकी वीडियो 8 लाग लोगों ने देख ली आलाकि वहां के लोग बोलते हैं कि ये बहुत कॉमन है और ऐसा अक्सर दिखता रहता है। कुछ लोग ने बोला कि ये फोटो और वीडियोज अमेरिका ने एडिट किये हैं ताकि चायना के लोग बहक चाएं और अमेरिका उन पर अटाक कर सके। मगर साइंटिस्ट का कहना है कि ये एक मौसम का फिनॉमेनन है जिसे फेटा मौरगाना कहते हैं। दरसल इसमें सूरज की किर्ने जोगी इन बिल्डिंग से रिफलेक्ट होती हैं, पानी पर पड़ती हैं और फिर पानी से फिर से रिफलेक्ट होकर आसमान वे दिखाई देती हैं। दोस्तों ये बात तो आप भी मानेंगे कि चाहे कोई भी धर्म हो आपका, हम यही बोलते हैं कि भगवान आसमान से हमको देख रहे हैं। दोस्तों आस्ट्रेलिया में एक ऐसा दिरिश्चे दिखाई दिया जिसे लोगों का विश्वास भगवान से उठ गया। लोग इसे देख हाथ जोड़कर अपनी जान की भीख मांगने लगे। ये विडियो देखिए, शाम साथ बजे जब पूरा अंदेरा होता है, एक खून के रंग जैसी चीज पूरे आस्ट्रेलिया को रोशन कर देती है। ये चीज सिर्फ करीब 10 सेकिंड के लिए आसमान में दिखाई दी, मगर वहां के लोग बहुत डर गए थे ऐसा मंजर देख कर। आपके लोगों ने कहा कि हमें लगा अब बस दुनिया का अंत होने वाला है। मगर बहुत सारे लोगों ने अपनी दलील पेश भी और बोला कि ये आपके लपटे उठने की वज़े से हुआ है। आपका क्या सोचना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। 7. बॉल लाइटनिंग फ्रेंड्स ये भी एक नाचरल फेनॉमेन है मगर आज तक कोई इस चीज़ को एकस्प्लेन नहीं कर पाया है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये बिजली के गोले आसमान में इधर उधर भूम रहे हैं। ये बहुती रेरली होता है इसलिए इसके बारे में जादा जानकारी नहीं है। हम इसे बारिश के वक्त बिजली कड़कने से जोड सकते हैं मगर ये बहुती अनुपा द्रिश्य है। दोस्तो जैनुवरी 2020 में एक एरोप्लेन के इर्थ गिर्थ बिजली कड़की जिसके कारण एक बिजली का गोला एरोप्लेन के अंदर बन गया और लोगों के सर के उपर उड़ रहा था ये बिजली का गोला पूरे एरोप्लेन में घुमता रहा पर काफी देर बाद दो छेदों से भार चला गया दोस्तो 12 नौवेंबर 2019 में तमिलनाडू के एक शहर में अर्थकुएक आ रहा था और इसी के साथ बहुती डरावनी ब्लू और परपल कलर की लाइट्स भी आस्मान में चमक रही थी दोस्तो ऐसी लाइट्स पूरे शहर में अलग-अलग जगे चमक रही थी और इन सब लाइट्स को CCTV कैमराज ने कैद कर लिया प्रेंट्स अगले साल अक्टूबर 2020 में फिर से उसी शहर में 8.2 तेवरती का अर्थकुएक आया और फिर से ऐसी ही लाइट्स आसमान में देखी गई थी आकिर ये है क्या बहुत सारे साइंटिस्ट ने जाच करने के बाद ये बोला ये इलेक्ट्रिक चार्जिस के मिलने की वज़े से हुआ है जोकि अलग-अलग पत्थर के रगणने से बनते हैं प्रेंट्स यूँ तो आज की इस वीडियो में हमने जितनी भी लाइट्स आसमान में देखी बहुत सुन्दर दिख रही थी मगर ये वीडियो देखे ये लाइट का चोटा सा गोला आसमान में इधर उदर घूम रहा है वैसे तो सिर्फ ये कुछी देर के लिए आसमान में दिखाई देती है इधर उदर घूमती है और फिर गायब हो जाती है मगर ये बहुती तेज भी हो सकती है जैसा कि आप देख सकते हैं ये लाइट का गोला बहुत तेज है और इन्हे सीधे देखने में आपकी आँखों में दर्ध भी हो सकता है कुछ लोगों ने तो ये तक बोला है कि इन्हे पास से देखकर वो कई दिनों तक अंधे हो गए थे साइंटिस्स ने बोला कि ये सूरज का ऑप्टिकल इल्यूजन है जोगी लाइट रिफ्लेक्ट करके इधर उदर घूंती है दोस्तों अब चलते हैं आज की सबसे खतरनाक फोटेज पर फोर ते डेमेंटॉर अबव जैंबिया फ्रेंट्स मार्च 2018 में जिंबाववे के आसमान में ये देखा गया था आज तक इस चीज की कोई भी एक्स्प्लेनेशन नहीं है दोस्तों वहाँ पर भूतों को डेमेंटॉर कहते हैं और वो कुछ इस प्रकार दिखते हैं अब ये जो भी था इसका मूँ एक इंसान जैसा था और इसकी पूच अलग-अलग तार की तरह दिखाई दे रही थी वैसे तो माना चाता है कि ये बादलों भी अलग-अलग शेव की वज़े से बनी है मगर ज्यातातर लोगों ने इसे इग्नोर किया लेकिन अगर गौर से देखा जाए तो ये चीज बहुती डरावनी लगती है दोस्तों इस फोटो के बाद लोगों ने इसके जैसा स्ट्रक्चर अपने घरों में बना कर सूशल मीडिया पर डालना शुरू कर दिया था भगवान हनुमान caught on camera दोस्तों ये वीडियो डेली से सटे गुड़गाओं की है जैसा कि आप देख सकते हैं ये चीज आसमान में बहुती उपर उड़ रही है और इसके आसपास बिजली कड़क रही है वहां के लोग इस चीज को देखने के लिए सटको पर ही रुख गए दिली के फेमस हनुमान मंदिर के पंडितों का कहना है कि ये स्वयम भगवान श्री हनुमान है जोगी अपने भक्तों को दर्शन देने के लिए आये थे कृप्या ये वीडियो पूरी देखें कृतों मिनार हनुमान साइटी दोस्तों अब ये वीडियो जरा पूरी देखें ऐसा प्रतीत होता है मानों ये बगवान हनुमान है तोस्तों अब स्वावन है वेर्ष ये वीडियो मोट में आगया है वेड़ है अब पीछे गों किया है अब पीछे तेक देखें वीजल है जोगे प्रता है अबसक्तों से घुशवफरे लिए आगान भाने सनुशवफरें झाल